हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए मेरे WhatsApp नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी 5 साल की भविष्यवाणी के साथ, वो भी सिर्फ 99 रुपीस में। या कुंडली पाने के लिए ज्योतिषर डॉट कॉम पर जाइए और इस साइट का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नजर आ रही हैं, काफ़ी थिक हैं और साथ ही साथ सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहेगा, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। फिंगर्स की थिकनेस अच्छी होने से नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहता है। यहाँ पर आप देख सकेंगे इनकी जो गुरु फिंगर है अच्छी लंबाई में है, अच्छी थिकनेस में है, जिस वजह से नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होता है। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति दूसरों को गाइड करने वाले, दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी के तौर पर देखे जा सकते हैं। और अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो काफ़ी अच्छी लंबाई में, काफ़ी अच्छी थिकनेस में यहाँ पर इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। शनि फिंगर का इस तरह की फॉर्मेशन में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा, एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे सूर्य फिंगर की जो लेंथ है, जो लंबाई है, वो इनकी तर्जनी से भी हल्का सा अधिक है। और सूर्य फिंगर का इस तरह की लेंथ में होना नेटिव को क्रिएटिव नेचर का बनाता है। बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर होंगी जिनकी सूर्य फिंगर तर्जनी से यानी गुरु फिंगर से लंबी हो। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर स्वभाव के भी आपको देखने को मिलेंगे।
ऐसे नेटिव जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी इनको रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को, अपने पैसों को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग्स हैं। ऐसी जगहों पर भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिल सकती है। ओवरऑल इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफ़ी अच्छी क्रिएटिव नेचर और काफ़ी अच्छा सोशल सर्कल जरूर देता है। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो थोड़ी सी लो सेट आप देखेंगे। अगर फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ की जाए तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देखेंगे यह फिंगर बाकी की उंगलियों के मुकाबले, जैसे यह सूर्य फिंगर है, यह शनि की फिंगर है और यह गुरु की, इन तीनों के मुकाबले थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई, जिसे हम लो सेट फिंगर कहते हैं, लो सेट मरकरी फिंगर आपको इनकी नजर आएगी। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यह फिंगर लंबाई में बहुत अच्छी है। लो सेट होने की वजह से नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रह सकती है, लेकिन इस फिंगर की लेंथ अच्छी होने की वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर के होंगे, काफ़ी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स नेटिव के होते हैं और बिजनेस एक्यूमेन भी ऐसे व्यक्ति का आपको काफ़ी बेहतर दिखाई पड़ेगा। अगर हम बात करें इनके माउंट्स की तो आप देख पाएंगे इनके जो माउंट हैं काफ़ी उभरे हुए नजर आ रहे हैं। खास तौर पर इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है, यानी तर्जनी उंगली के नीचे का जो माउंट है, यह एरिया आपको काफ़ी उठा हुआ नजर आएगा और इस माउंट पर अच्छी प्रोग्रेस लाइंस भी मौजूद हैं। इस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होने के साथ साथ स्पिरिचुअल माइंडेड भी होते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर कुछ रेखाएं इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जाना जाता है और जिनके हाथ पर ऐसी प्रोग्रेस लाइंस गुरु पर्वत पर पहुंच रही हों, ऐसे व्यक्ति जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। साथ ही साथ एक आड़ी रेखा आपको नजर आएगी, इस तरह की रेखा जिसको हम गुरु वलय कहते हैं। गुरु वलय एक्चुअल में अगर यह कंप्लीट हो तो इस तरह से बनता है, एक अर्ध चंद्रमा की तरह। अगर ऐसा अर्ध चंद्रमा जैसा चिन्ह बन जाए तो यह एक कंप्लीट गुरु वलय या रिंग ऑफ सोलोमन कहलाता है। लेकिन यहाँ पर यह आपको हल्का सा अधूरा बनता नजर आएगा, लेकिन फिर भी इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर इस तरह का गुरु वलय बनता है, समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा पाने लगता है, खासतौर पर मिडिल एज के बाद। और ऐसा गुरु वलय बनने से नेटिव की रुचि इस तरह की चीज़ों में जैसे ऑकल्ट साइंसेस है इनमें भी रहेगी और साथ ही साथ सोशल वर्क में भी ऐसे व्यक्ति की रुचि आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो आप देखेंगे शनि पर्वत का जो माउंट है दबा हुआ नजर आ रहा है और शनि माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में काफी संघर्ष करना पड़ेगा। ऐसे व्यक्ति के जीवन में शुरुआती दौर में काफी स्ट्रगल देखने को मिलता है, लेकिन अच्छी बात क्या है कि एक लंबी भाग्य रेखा, एक लंबी शनि रेखा इनके हाथ में मौजूद है और शनि रेखा का इस तरह की फॉर्मेशन में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को बाहरी लोगों की सपोर्ट भी मिलेगी। आप देखेंगे यह ब्रांच यहाँ पर इनकी इस माइंड लाइन की ब्रांच की तरह नजर आ रही है, लेकिन माइंड लाइन की ब्रांच होने के साथ साथ यह भाग्य रेखा का भी रूप है और यहाँ से यह रेखा स्ट्रेंथ गेन करती हुई इस तरह की भाग्य रेखा हाथ में हो तो नेटिव अपने जीवन में काफी तरक्की करता है, लेकिन काफी सारे अप्स एंड डाउन्स इस तरह की ब्रेक होने की वजह से भी रहती हैं और कुछ रेखाएं इनकी भाग्य रेखा को क्रॉस करती हुई भी नजर आ रही हैं। यहाँ पर आपको हल्की रेखाओं से एक फिश का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। कुछ इस तरह की रेखाएं यहाँ पर आपको नजर आएंगी जो शनि पर्वत के ऊपर एक मछली नुमा चिन्ह बना रही हैं। ऐसा साइन अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बनता है तो नेटिव की रुचि ऑकल्ट साइंसेस में हो सकती है, जैसे यह palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी, न्यूमरोलॉजी जैसी जो विद्याएं हैं, ऐसी चीजों में नेटिव का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य का माउंट हल्का सा फ्लैट और दबा हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से जीवन में यश मिलने में कमी रहेगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी के नाम से जानते हैं। ओवरऑल आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक सूर्य रेखा नजर आएगी जो यहाँ पर इनकी हृदय रेखा के बिल्कुल ऊपर नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है कि नेटिव को लेटर एज में चलकर बहुत अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में मिल सकती है। ऐसा व्यक्ति अपनी रिटायरमेंट के बाद की एज में जाकर, यानी 60 के बाद की एज में जाकर काफ़ी अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में कामयाब हो जाता है, जिसके हाथ में इस तरह की सूर्य रेखा हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर नजर आए। अगर इनके मरकरी माउंट की बात की जाए तो हल्का सा लो सेट माउंट जरूर है, लेकिन यहाँ पर इस तरह की रेखाओं का होना नेटिव को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाता है और नेटिव को काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी, इनकी सभी मेजर लाइंस को और जो भी चिन्ह इनकी हथेली में उन सभी चिन्हों को देखेंगे आगे।
आप देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ बिल्कुल स्ट्रेट फॉर्मेशन में आपको नजर आएगी और हार्ट लाइन का इस तरह की फॉर्मेशन में होना प्रैक्टिकलिटी को दर्शाता है कुछ इस तरह से। और यह रेखा जब भी गुरु पर्वत तक पहुंच जाए तो ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी होते हैं और परंपराओं को मानने वाले और बहुत ही अच्छी नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस भी नजर आएंगी, जैसे इनकी हार्ट लाइन से ऐसे नीचे की तरफ निकलने वाली छोटी-छोटी रेखाएं, इनकी वजह से नेटिव को इमोशनल सेटबैक्स का सामना जीवन में करना पड़ता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को कुछ ना कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज का सामना भी 50 के बाद की एज में करना पड़ सकता है, जैसे ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज जैसी जो समस्याएं हैं नेटिव को परेशानियां दे सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की तो आप देख पाएंगे मस्तिष्क रेखा यहाँ पर काफी अच्छी फॉर्मेशन में, लेकिन माइंड लाइन के साथ साथ यह जो ब्रांच आपको भाग्य रेखा की नजर आ रही है एक फोर्क बना रही है और जिनकी हथेली पर भी इस तरह का फोर्क बनता है ऐसे व्यक्ति को थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या रह सकती है, थोड़ी कल्पनाशीलता ऐसे व्यक्ति की अधिक होती है और ऐसे व्यक्ति को इस तरह की रेखा होने की वजह से थोड़ा स्ट्रेस या तनाव होने की संभावनाएं भी बढ़ने लगती हैं। इस तरह का चिन्ह बनने से अगर ऐसा व्यक्ति अपनी जो थॉट्स हैं, जो अपनी इमेजिनेशंस हैं, इनको चैनलाइज कर लेता है, तब यह रेखा नेटिव को अच्छे लाभ देती है। ऐसा व्यक्ति अच्छा आर्टिस्ट, अच्छा क्रिएटर और काफ़ी अच्छा राइटर भी बन सकता है। अगर कुछ क्रिएटिव काम जीवन में ऐसा व्यक्ति करने लगे तो बहुत अच्छी पहचान दिलवाने में भी यह रेखा हेल्प करती है। अदरवाइज इस तरह की रेखा होने से नेटिव को थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्याओं का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देखेंगे जीवन रेखा लंबाई में है। जीवन रेखा अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लंबी रहेगी। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आपको लगभग इस एरिया तक पहुंचती नजर आएगी। यहाँ पर बिल्कुल केतु पर्वत के ऊपर आपको एक इस तरह का फिश नुमा चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। जीवन रेखा का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लगभग 75 से 80 के बीच में रहेगी और यहाँ पर काफी सारी जो रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई आपको नजर आएंगी। इनकी वजह से जीवन में अच्छी तरक्की भी होगी, भले ही कुछ उतार चढ़ाव जीवन में जरूर बनेंगे, लेकिन अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ऐसा व्यक्ति जरूर कामयाब हो जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे जो फिश नुमा आकृति यहाँ पर केतु एरिया पे बन रही है, यह बहुत ही पॉजिटिव होती है। यहाँ पर ऐसा चिन्ह बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होंगे। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस जैसी जगहों से, यानी पुश्तैनी ज़मीन जायदाद मिलने की भी संभावनाएँ काफ़ी अधिक बन जाती हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत यानी वीनस एरिया की बात करें तो यह माउंट इनकी हथेली में आपको उठा हुआ नजर आएगा और उभरा हुआ शुक्र पर्वत होना बहुत ही पॉजिटिव होता है। इस माउंट का उभरा हुआ होना जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को इंडिकेट करता है, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय कर पाता है। लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारी रेखाओं का होना, खासतौर पर इस तरह की आड़ी रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जीवन में अपने फैमिली मेंबर्स को लेकर, अपनी फैमिली मेंबर्स की वेलबींग, हेल्थ को लेकर नेटिव को कई बार चिंताएं रहती हैं। इवन फैमिली मेंबर्स की सेटलमेंट को लेकर भी कई बार कुछ ना कुछ दिक्कतों का सामना नेटिव को जीवन में करना पड़ सकता है। हाथ में मंगल रेखा मौजूद है जो नेटिव को एनर्जेटिक बनाती है। यह जो रेखा है लाइफलाइन के साथ साथ चलने वाली, इस रेखा को मंगल की रेखा कहा जाता है। हाथ में मंगल रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना अच्छा रहेगा। ऐसे व्यक्ति जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। मंगल रेखा का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। अंगूठे के ऊपर बनने वाला यव का चिन्ह यहाँ पर आप देख पाएंगे, एक आंख जैसी आकृति आपको बनती हुई नजर आएगी। यह चिन्ह नेटिव को बहुत अच्छी सिक्स सेंस देता है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास भी ऐसे व्यक्ति को हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का पूर्वाभास भी नेटिव को बाखूबी हो सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे इनके चंद्र पर्वत को, चंद्र पर्वत का जो एरिया है काफी अच्छा नजर आ रहा है। यहाँ से आपको कुछ रेखाएं भी इस तरह से चलती हुई नजर आएंगी। इनकी वजह से लंबी दूरी की यात्राएं रहती हैं, फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में आते हैं। इवन अपने कंट्री में भी काफी सारी लंबी दूरी की यात्राएं कर पाने में ऐसा व्यक्ति सक्षम होता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।